मंडी जिला के बल उपमंडल के कुम्मी गाउं की अल्ट्रा डिस्टेंस रणर अंजू सैनी अक्तूबर में रुमानिये में होने वाली वर्ल्ड चेंपिन्शिप में भारत का प्रति नितित्व करेंगी 23 जनुरी को बंगलूर में एन एवी स्पोर्ट्स दौरा आयोजी दोड में 24 घंटे में 183 किलोमेटर की दूरी तैय करने पर अंजू सैनी का चेंद वर्ल्ड चेंपिन्शिप के लिए हुआ है इस दोड में अंजू सैनी ने दूसरा स्थान हासिल किया है इसकार मेरा नाम अंजू सैनी है मैं एक अल्टर जूसरा स्थान हासिल किया जिसके आधार पर अक्टूबर 2021 में होने वाली IAU 24 आर वर्ल्ड चेंपिन्शिप में मैंने क्वालिफाई किया है मैं अपनी इस पूरी जीत का पूरा श्रेय अपने हस्बंड, अपने बच्चों, अपने कोच और अपने क्रू मेंबर्स अंकुस कुमार को देना चाहती हूँ जिनकी वजह से मैं अपना ये लक्षा हासिल कर पाई मेरा वर्ल्ड चेंप्रेंशिप में जाने का सपना मेरे पापा का सपना था जो खुद एक अथलीट रह चुके है वो हमेशा से चाते थे कि मैं टीम इंडिया को रिप्रेजेंट करूँ मैं अपनी पूरा रन अपने पापा को डेडिकेट करती हूं और वविश्य में चाहूंगी कि इस से ज्यादा डिस्टेंस करके मैं देश को गोल्ड मेडल दिलवा सकूं धन्यवाद जय हिंद जय भारत मैं रेश कुमार सेनी जी अंजू सेनी का पिता हूं जी और अंजू सेनी को जो बच्पन से रेसर बनने की बड़ी-बड़ी तमना थी इसकी और मैं खुद भी रेसर रहा हूं स्कूल के टैम से और मैंने नेशनल तक पार्टिस्वेट किया हुआ है इसके परिवार के भी बड़ा बारी से ओग रहा है इसको अजू सेनी को जो जो है आज जो मरी रेसर बनाने का इसके पता ही पती का बहुत से ओग रहा है जो आज ही आगे इंटरनेशनल इंगेम तक खिलने गा दिवे हमाचल टीवी के लिए नेरचोक से राजू धिलारिय की रिपोर्ट हैपी फैशन मॉल नेरचाक सेल 10 जनवरी से 10 फरवरी तक लेडी सूट 200 रुपए में एक सूट के साथ एक सूट फ्री तो चले आईए हैपी फैशन मॉल नेरचाक मंडी